दारजिले के राजोदनगर में बच्चा चोरगिरो के अफ़ा ने फकिरो की जानाफत में डाल दी राजोदनगर में खरगुन बढ़वानी मनावर गनवानी के कुछ फकीर भीक मांग रहे थे जिने अफवा के चलते योगों ने जम कर पीट डाला जिसका वीडियो भी सोचल मीडिया पर वायरल हुआ बताया जाता है कि नगर में या अफवा फेला दी गई थी कि नगर में बच्चा चोर गिरो गूम रहा है या अफवा नगर में तेरी से फैलती गई तब ही नगर के लोगों ने बिक्चा मांगने वाले फकीरों को अलग-अलग अजिस्तानों से पकर कर उनकी तुनाई कर दी इस गटना की सूचना जैसे ही राजोत थाने की पुलिस को लगी और तुरंते ही पुलिस मौके पर पहुची और विक्चा मांग रहे फकीरों को लोगों से चुड़वा कर पुलिस थाने लाया गया जहां उनकी तलाशी लेकर वा पुच्ताज की बाद सुरक्षित उनके गड़ों को पहुचाया इस गटना पर धारेजपी मनुच खुमार से ही ने बताया कि राजोत में कुछ लोग बिक्चा मांग रहे थे जिनने अफ़वा के चलते मारा पीटा गया पलिस ने तुरंत करवाई करते वे बिक्चा मांगने वालों को राजोत थाने से पलिस पोरस के साथ सुरक्षित उनके गड़ों को पहुचाया मार्पीट करने वालों के खिलाब पुलिस वाइरल वीडियो वसी सी तीली कैमरे के फिटेश के आदार पर प्रक्रन दर्जकर आगे की कारवाई ही कर रही है बारती नियूज के लिए डार्जे साबिर खान अफम की रिपोर्ड मां एक खाट्टा भीड करके हम तो वार्दा के जीए नियूज के बोले ये बच्चे चोरे हैं नियूज के मारा हमें कहां की गटना है ये राजोद की है कितने लोग न मारा आपर ये लोग हिसाब से कि 30-35 तितों हो आपर जिरे लोग मारा है पूले थे कि बच्चा चोरे हुँ बोले और मुझे जब घटना बोले ये बोले थे कि वच्चा जोरे है और मारते जा रहे थे हो इतने लोग न मार कोई कि तीस-35 लोगों न मार कि इंवर्टे नियूज किस इस इस वाह रहा दूग है बेल्टे और कड़े की और हाफ पे र पुलीस ने क्या गरा मोके पाई थी तो निकाला बहार गाड़ियों में डालने के वाद भी काड़ी में मार रहे हैं पुलीस की मजुद्गी में भी देखिए बेब खरगाउन बढवानी मनावर गंदवानी से कुछ फकीर लोग भिच्छा मांगने के लिए गूम रहे थे उनके गूमने के क्रम में राजोद ग्राम बासियों का संदे हुआ कि ये लोग बच्चा चोर कोई गेंग तो नहीं है इसी बच्चा चोर गेंग के श्रस्य होने के नाम पे संका के अधार पर उन लोगों उनके साथ थोड़ी जुमा जटकी करिये मारपेट हुई थी ततकाल राजोद थाना प्रभार्ज मोगे पर पहुंच करके उनों को बचाये बचाने के बाद उनके साथ जो मारपेट हुई थी उस पर हम लोगों ने मुकदमा कायम दर्ज कर लिया है और इस तरह के जो लोग भी राजोद के आसपास घूम रहे थे उनको सब लोगों को ह तो मुकदमा कायम हुआ है उसमें जो लोग तो की रहने वाले लोग बढवानी और खरवाण के थे किसी को नहीं जानते थे तो मुकदमा अज्यात में कायम हुआ है लेकिन CCTV फूटेज वीडियो का अधार पर परचान करके अगली करवाई की जाएगी Subscribe now to the most exciting channel ever